नमस्ते दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूं कि भोजन करने के बाद भी अगर आपको कुछ ऊट पटांग खाने की इच्छा करती है तो ऐसा क्यों होता है, क्या वजह है जो आपके साथ ऐसा होता है। दोस्तों, यदि खाना खाने के बाद भी कुछ खाने की तीव्र इच्छा रहती है तो इसे फूड क्रेविंग कहते हैं। तनाव, पानी कम पीने, शरीर में पोषक तत्वों और प्रोटीन की कमी से ये दिक्कतें होती हैं। दोस्तों, आपको लंबे समय की क्रेविंग की वजह से एसिडिटी, मोटापा और खाना ना पचने जैसी परेशानियां शरीर में शुरू हो जाती हैं। इसके अलावा क्रेविंग के लिए हंगर हार्मोन्स, ग्रेलिन, कॉर्टिसोल और लेप्टिन जिम्मेदार होते हैं। दोस्तों, एक शोध के हिसाब से रात में अगर आप अच्छे से नींद नहीं ले पाते हैं तो इससे ग्रेलिन हार्मोन्स का लेवल बढ़ता है। इससे भूख असंतुलित होती है। नींद पूरी ना हो पाने की वजह से यह दिक्कत बढ़ती है। इसके लिए सात घंटे की गहरी नींद जरूरी है। तो दोस्तों, अब आपको बताता हूँ कि इसके लिए आपको क्या करना है। दोस्तों, इसके लिए आपको तला भुना नहीं खाना है। इसकी बजाय आप मौसमी फ्रूट्स और सब्जियां खाएं। healthy food ग्रेलिन हार्मोन्स को बढ़ने से रोकता है। यह वसा की मात्रा को स्टोर करता है। इससे बिना टाइम के भूख लगने की प्रॉब्लम नहीं होती और फास्ट फूड खाने से बच जाते हैं। इसके लिए आपको एक और काम करना है दोस्तों, आप अपने जीवन में बिल्कुल भी तनाव ना लें, खुश रहें। तनाव से शरीर में कॉर्टिसोल का लेवल बढ़ता है, इससे भी भूख ज़्यादा लगती है। तनाव है तो गहरी सांस ले, अपनी पसंद के गाने सुनें, एक्सरसाइज करें और अपने पसंद का काम करें। दोस्तों, ये थी आज की जानकारी। दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक और शेयर करें और मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब करें।